Hello everyone, welcome to IAS PCS Centre, this is Prashant Kumar. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ 70वीं bpsc prelims के लिए 90 days planner सीरीज को डिस्कस करूंगा। इसमें आज का टॉपिक हमारा होगा प्राचीन भारत का इतिहास, यानी कि ancienthistory ऑफ इंडिया। ठीक है, देखिए ancienthistory 3 दिन लगातार चलेंगे, इसके बाद ancienthistory खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो ancienthistory का आज डे 1 है, कल डे 2 और परसों डे 3 को डिस्कस करके इसे फिनिश कर दिया जाएगा। आज डे 1 के अंतर्गत सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता, उत्तर वैदिक काल और प्राचीन भारत में धार्मिक आंदोलन, इससे संबंधित mcq को डिस्कस किया जाएगा। मॉडर्न हिस्ट्री के बाद सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछे जाते हैं bpsc में वह ancienthistory से ही आता है। ठीक है, तो आप लोग ध्यान देंगे, ancienthistory भारत और बिहार दोनों का लगभग ancienthistory सिमिलर है, कुछ एक घटनाओं को छोड़ दिया जाए तो। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के काल निर्धारण और विद्वानों के मत का मिलान करें, यानी कि किस विद्वान के अनुसार हड़प्पा सभ्यता की कालावधि कितनी निर्धारित की गई है, इससे संबंधित मिलान करना है। ठीक है, तो पहला हो जाएगा मार, मार्टिमर व्हीलर। मार्टिमर व्हीलर ने हड़प्पा सभ्यता का काल 2500 बीसी से 1700 बीसी निर्धारित किया है। ए का हो जाएगा 4, बी का जॉन मार्शल हो जाएगा 3250 बीसी से 2500 बीसी, बी का हो जाएगा 1, माधव स्वरूप वत्स ये हो जाएंगे 3, 3500 बीसी से 2700 बीसी, यानी कि सी का 3, तो ऑब्वियसली डी का 2 हो जाएगा। तो 4 1 3 2, इसका आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से गलत कथन को चुने, कौन सा कथन गलत है? ठीक है, बताइए कौन सा कथन गलत है। इसका आंसर हो जाएगा बी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर लिखा गया है कि इस काल में तांबा और जिंक से बने मिश्र धातु का प्रयोग होता था, गलत। इस काल में तांबा प्लस टीन से बने मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो गलत है वह ऑप्शन नंबर बी गलत है। यहाँ पर देखिए एक्सप्लेनेशन दिया गया है। अब है सूची 1 और 2 को सुमेलित करना है कि यहाँ है स्थान और इधर है खोजकर्ता, यानी कि किस स्थान की खोज किसके द्वारा की गई है, इसे आपको मैच करना है। ठीक है, पहला है लोथल, लोथल का हो जाएगा रंगनाथ राव, ए का हो जाएगा 3। दूसरा है धौलावीरा जगपति जोशी, बी का 4, कालीबंगा, कालीबंगा अमलानंद घोष, सी का 2, तो ऑब्वियसली डी का हो जाएगा 1। ठीक है, तो 3 4 2 1, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 3 का बी। लोथल की खोज रंगनाथ राव ने उन्नीस सौ तिरपन में की थी। धौलावीरा की खोज जगपति जोशी ने उन्नीस सौ सड़सठ में और कालीबंगा अमलानंद घोष ने 1953 में और बनावली की खोज आर एस बिष्ट ने 1974 ईस्वी में किया था। ठीक है, अब आइए अगला सूची को मैच करना है, किस कौन सा स्थल किस नदी से संबंधित है, किस नदी के किनारे स्थित है। बहुत आसान प्रश्न है। हड़प्पा, रावी, मोहनजोदड़ो, सिंधु, कालीबंगा, घग्गर, लोथल, भोगवा। ठीक है, ए का 2, बी का 1, सी का 3 और डी का 4। 2 1 3 4, 2 1 3 4, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए कुछ और एक्स्ट्रा है, जैसे कि दैमाबाद, दैमाबाद गोदावरी नदी के किनारे है। कालीबंगा घग्गर हमने देख लिया, लोथल भोगवा हमने देख लिया, मोहनजोदड़ो सिंधु हमने देखा, हड़प्पा रावी हमने देख लिया, ठीक है, रावी नदी, ठीक है। दैमाबाद गोदावरी नदी, रंगपुर मादर नदी, आलमगीरपुर हिंडा नदी और घग्गर बनावली राखीगढ़ी और कालीबंगा घग्गर के किनारे स्थित हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर मैच हो जाएगा ए। निम्नलिखित में से कौन सा मोहनजोदड़ो से साक्ष्य के रूप में मिला है? मोहनजोदड़ो से कौन सा हमें साक्ष्य के रूप में मिला है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी कि एक दो तीन चार, यह हमें मोहनजोदड़ो से हमें यह प्राप्त हुए हैं। ठीक है, मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार, पशुदेव महादेव, पशुपति महादेव की मुहर, कांसे की नर्तकी की मूर्ति तथा घर में कुएं के साक्ष्य हमें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पे स्कैन करने में दिक्कत हो गया है, लेकिन मैं पढ़ दे रहा हूँ, आप लोग सुन लेंगे। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो पाँच था पुजारी की पत्थर की मूर्ति, तो पुजारी की पत्थर की मूर्ति हमें हड़प्पा से प्राप्त हुई है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, एक दो तीन चार। मैं इसको पढ़ दे रहा हूं, आप लोग ध्यान से सुन लेंगे तो दिक्कत नहीं होगी। निम्न में से कौन सा साक्ष्य कालीबंगा से प्राप्त नहीं हुआ है? यानी कि कौन सा कालीबंगा से प्राप्त नहीं हुआ है? तो जूता हुआ खेत का साक्ष्य, सात हवन कुंड, इसके बाद है अलंकृत ईंटों का साक्ष्य और यह है बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ते का साक्ष्य। चारों ऑप्शन हमने पढ़ दिया, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। देखिए जूता हुआ खेत का साक्ष्य जो है वह कालीबंगा से मिला है, सात हवन कुंड भी मिला है, अलंकृत ईंटों का साक्ष्य भी हमें कालीबंगा से मिला है, लेकिन बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ता का जो साक्ष्य है यह हमें कालीबंगा से नहीं बल्कि चन्हुदड़ो से मिला है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। दो तीन प्रश्न थोड़ा सा दिक्कत हो गया है, बाकी सारे सही होंगे। ठीक है, धौलावीरा के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? यानी कि धौलावीरा के संबंध में कौन सा कथन गलत है? पहला, यह मासर और मानहर नदियों के मध्य स्थित है, यह त्रिस्तरीय नगर योजना है, यह यहाँ एक भव्य इमारत स्टेडियम के अवशेष मिले हैं, यहाँ मेसोपोटामिया की मुहरों के स्वरूप बेलनाकार मुहरें मिले हैं। अब बताइए कि इनमें से इनमें से कौन सत्य नहीं है। ठीक है, तो धौलावीरा के संबंध में कौन सत्य नहीं है? तो ऊपर के तीनों स्टेटमेंट सत्य है। यह मासर और मानहर, यहाँ मासर और मानहर नदियों के बीच स्थित है, त्रिस्तरीय नगर योजना वहाँ पर देखने को मिलती है, एक भव्य स्टेडियम के अवशेष भी वहाँ पर देखने को मिलते हैं, लेकिन मेसोपोटामिया की मुहरें जो है वह हमें कालीबंगा से मिलता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, ये कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा मैच नहीं है, इसे आपको बताना है। आर एस सैंतीस समाधि हड़प्पा से प्राप्त हुआ है, यह बिल्कुल मैच है। चार पहियों वाली गाड़ी चन्हुदड़ो से मिला है, यह भी मैच है। युगल समाधान कालीबंगा से मिले हैं, यह भी मैच है। यहाँ पर है अग्नि वेटिकाएं लोथल, तो अग्नि वेटिकाएं हमें लोथल से नहीं मिली है, बल्कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सॉरी, इसका अग्नि वेदिकाएं हमें लोथल से ही मिला है, इसका आंसर हो जाएगा सी। इसका आंसर डी सही है, लेकिन जो युगल समाधान है कालीबंगा नहीं या लोथल होगा। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। आइए अगला सवाल है, हड़प्पा सब हड़प्पा स्थल और दूसरी तरफ स्थिति है, कौन सा स्थल कहाँ पर है? ठीक है, यहाँ पे चार विकल्प है, मैं पढ़ दे रहा हूँ। पहला है कालीबंगा, दूसरा है सुरकोटदा, आप लोग मैच करके बताएंगे। अगला है कोटदीजी, उसके बाद है बनावली। इधर जो दिया गया है गुजरात, सिंध, राजस्थान, हरियाणा। अब आपको बताना है कि कौन सा सिंधु घाटी स्थल जो है वह किस राज्य में स्थित है। ठीक है, तो पहला हो जाएगा बताइए कालीबंगा। कालीबंगा कहाँ पर स्थित है? तो कालीबंगा राजस्थान में स्थित है। ए का हो जाएगा तीन, कालीबंगा राजस्थान में। अगला है सुरकोटदा, यह कहाँ पर स्थित है? गुजरात में। बी का हो जाएगा एक। कोटदीजी कहाँ पर है? सिंध में, तो सी का दो और बनावली हरियाणा, डी का चार। तीन एक दो चार। आइए देखते हैं कौन सा ऑप्शन में है तीन एक दो चार। तीन एक दो चार, इसका आंसर हो जाएगा बी। मोहनजोदड़ो से प्राप्त विशाल स्नानागार को तत्कालीन विश्व का सबसे बड़ा आश्चर्य किस इतिहासकार के द्वारा कहा गया? तो यह कथन जॉन मार्शल का है। उन्होंने मोहनजोदड़ो से प्राप्त विशाल स्नानागार को विश्व का सबसे बड़ा आश्चर्य करार दिया था। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। दस का आंसर हो जाएगा ए। हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना की क्या क्या विशेषताएं थी? यानी कि हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना की क्या प्रमुख विशेषता थी? तो भूमिगत जल निकासी प्रणाली, ग्रिड आधारित टाउन प्लानिंग सिस्टम, पक्की ईंटों का प्रयोग और ईंट की इमारतों का निर्माण, ये चारों जो थे वे हड़प्पा सभ्यता की नगर टाउन प्लानिंग की महत्वपूर्ण फीचर्स थी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्यारह का बी। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही उत्तर को चुनना है। ठीक है, सही उत्तर को इसमें से बताना है। पहला, हड़प्पा सभ्यता जो है, हड़प्पा सभ्यता के लोग एकेश्वरवादी थे। बिल्कुल सही है, हड़प्पा सभ्यता के लोग एकेश्वरवादी थे। हड़प्पा सभ्यता के लोग देवी और देवता दोनों का पूजन करते थे, यह भी सही है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट सही है। बारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, अगला, हड़प्पा सभ्यता की लिपि के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? चलिए इसका विकल्प देखते हैं। इसका विकल्प है पहला, हड़प्पा लिपि का पहला नमूना अठारह सौ तिरपन में पता चला था। कौन सा कथन सही है? पहला कथन सही है। दूसरा, हड़प्पा की लिपि भाव चित्रात्मक थी, यह भी सही है। हड़प्पा लिपि बाएं से दाएं की ओर लिखी जाती थी, यह कथन गलत है। ठीक है, क्योंकि हड़प्पा के बारे में आप देखेंगे तो अभी इसकी स्पष्ट जानकारी हमें प्राप्त नहीं हो पाई है कि जो लिपि जो था वह बाएं से दाएं की ओर लिखी जाती थी या फिर दाएं से बाएं की ओर। ठीक है, तो कौन सा कथन सत्य है? तो एक और दो सत्य है। तेरह का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। देखिए यहाँ पर है लिखा हुआ कि हड़प्पा सभ्यता की लिपि चित्रात्मक, भाव चित्रात्मक थी। अधिकांश विद्वान इस मत से सहमत हैं कि आमतौर पर दाएं से बाएं पढ़ी जाती थी। कुछ अपवाद भी हैं जिनमें बाएं से दाएं लिखी जाती थी। ठीक है, तो दाएं से बाएं और बाएं से दाएं दोनों तरफ लिखी जाती थी, लेकिन इसीलिए अभी एक स्पष्ट जानकारी हमें इस बारे में प्राप्त नहीं हो पाई है। हड़प्पा सभ्यता के कृषि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कौन से कथन सही हैं? कालीबंगा में एक साथ दो फसलों की बुआई की जाती थी, यह भी सही है और हमें अवशेष मिले हैं कालीबंगा से मटर और सरसों। ठीक है, ये दोनों फसल जो हैं एक साथ बुआई के अवशेष मिले हैं। बनावली से मिट्टी के हल, यह बिल्कुल प्राप्त हुआ है, बनावली से मिट्टी के हल हमें प्राप्त हुए हैं। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से अन्न अन्नागार के साक्ष्य मिले हैं, यानी कि अन्न भंडार के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, तो कितने कथन सही है? यहाँ पर तीनों कथन सही है, इसका आंसर हो जाएगा सी। हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे? कुछ विद्वानों ने हड़प्पा सभ्यता के पतन के लिए बाढ़ को जिम्मेवार बताया है, कुछ ने जलवायु परिवर्तन को जिम्मेवार बताया और कुछ ने आर्यों के आक्रमण को जिम्मेवार बताया है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो फेमस फिलॉसफी है वह मार्टिमर व्हीलर का है। मार्टिमर व्हीलर ने आर्यों के आक्रमण को हड़प्पा सभ्यता का पतन करार दिया था। ठीक है, लेकिन तीनों ऑप्शन सही हैं, अलग-अलग विद्वानों का मत इस पर अलग-अलग है। पंद्रह का आंसर हो जाएगा सी। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? सिंधु घाटी सभ्यता उच्च नगरीय सभ्यता थी, लोगों को लोहे की जानकारी नहीं थी। यह कहना कठिन है कि लोग किस प्रजाति से संबंधित थे, यह तीनों सही है, लेकिन उस काल में कपास के वस्त्र नहीं बनाए जाते थे, यह गलत है। हमें साक्ष्य ऐसे मिले हैं कि उस समय भी, उस समय भी कपास के साक्ष्य बनाए जाते थे। यूनान के लोग जो थे वह कपास को हिंडन कहने लगे, जो सिंधु शब्द से ही निकला था। ठीक है, और सबसे पहले कपास पैदा करने का श्रेय भी सिंधु सभ्यता के लोगों को ही, नागरिकों को जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि केवल चार सही नहीं है। आइए इसको मैच करिए। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। ठीक है, बताइए। पहला है लोथल, लोथल हो जाएगा गोदीवाड़ा, यानी कि ए का हो जाएगा तीन। कालीबंगा जुता हुआ खेत हमें मिला है, बी का हो जाएगा एक। इसके बाद धौलावीरा हड़प्पा लिपि के बड़े आकार के दस चिन्हों वाला शिलालेख, सी का हो जाएगा चार, ऑब्वियसली डी का हो जाएगा दो। ठीक है, तो तीन एक चार दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्रह का ए।
अगला प्रश्न है, कालीबंगा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कालीबंगा के संदर्भ में सत्य कथन को आपको यहाँ पर बताना है कि कितने कथन सत्य हैं। इसका अर्थ कालीबंगा का अर्थ काले रंग की चूड़ियां सही है। यहाँ दो टीले मिले हैं जो सुरक्षा दीवारों से घिरे हुए हैं, यह भी सही है। कालीबंगा के लोग एक ही खेत में दो फसल एक ही साथ उगाने के उगाने की प्रक्रिया जानते थे, सत्य है। और कालीबंगा के भवन कच्ची ईंटों से बने थे, यह भी सत्य है। कितने कथन सत्य है, यानी कि उपर्युक्त चारों कथन यहाँ पे सत्य हैं। अठारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा सभी चार कथन सत्य है। आइए मैच करते हैं। हड़प्पा सभ्यता के पतन को लेकर किसका मिलान सही नहीं है, यानी कि किस विद्वान ने क्या मत बताया है हड़प्पा सभ्यता के पतन को लेकर। ठीक है, पहला है गॉर्डन चाइल्ड एंड व्हीलर आर्यों का आक्रमण करार देते हैं, ठीक है, यह सही है। अमलानंद घोष जलवायु परिवर्तन, जॉन मार्शल प्रशासनिक शिथिलता सही है, लेकिन एम आर साहनी बाढ़ को करार देते हैं, यह गलत है। एम आर साहनी ने भूतात्विक परिवर्तन को जलवा इसका इसके विनाश का हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण बताया है, तो उन्नीस नंबर का आंसर हो जाएगा डी, यानी कि एम आर साहनी बाढ़ को कारण नहीं बताते बल्कि भूतात्विक परिवर्तन को हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण बताते हैं। हाल ही में किस आईआईटी कॉलेज ने यह घोषणा कहा यह कहा है कि हड़प्पा सभ्यता का पतन जलवायु परिवर्तन के कारण हुआ है? तो आईआईटी खड़गपुर के अध्ययन टीम ने यह निष्कर्ष निकाला कि यह निष्कर्ष निकाला है कि हड़प्पा सभ्यता के पतन का मुख्य कारण क्लाइमेट चेंज था। बीस का आंसर हो जाएगा डी। कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी होते हैं? बहुत आसान प्रश्न है। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इन तीनों को त्रयी कहा जाता है। इक्कीस का आंसर हो जाएगा ए। बाईस नंबर है, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? आर्यों के बारे में कौन सा कथन गलत है? चलिए, वे संस्कृत बोलते थे, सही है। वे घुड़सवारी किया करते थे, सही है। कई झुंडों में भारत पहुंचे, यह भी सही है। वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, गलत है। जो आर्य लोग थे, आर्यों की जो सभ्यता थी वह ग्रामीण सभ्यता थी और सिंधु जो सभ्यता थी वह नगरीय सभ्यता थी। आप लोग इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, डी गलत है। निम्न में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम क्या है? तो उत्तर वैदिक काल में जो ग्रंथ लिखे गए हैं उसका सही क्रम है वेद, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद। इसका तेईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। ऋग्वेद के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें, कितने कथन सही है ऋग्वेद के संदर्भ में? ठीक है, ऋग्वैदिक काल के प्रमुख देवता जो थे वे इंद्र थे, प्रमुख देवता सही है। ऋग्वेद का चौथा मंडल जो है वह शिक्षा से संबंधित है, यह गलत है। ऋग्वेद का सातवां मंडल कृषि से संबंधित है, यह भी गलत है। देखिए चौथा मंडल जो है वह चौथा मंडल जो था वह शिक्षा से संबंधित नहीं होकर वह कृषि से संबंधित था, और सातवां मंडल था वह कृषि से संबंधित ना होकर शिक्षा से संबंधित था। सातवें मंडल में दशरा युग का वर्णन मिलता है, करेक्ट है। तो कितने सही है? एक और चार, यानी कि केवल चार में से दो स्टेटमेंट सत्य है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक है, बताइए विचार करें के कि कौन से कथन सही हैं। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख है, सही है। नौवां मंडल सोमदेव को, सोमदेव को समर्पित है, यह भी सही है। अगला है दशराग का युद्ध अस्किनी नदी के तट पर हुआ था। दशराग का जो युद्ध है वह अस-, अश्विनी नदी के तट पर नहीं हुआ था, बल्कि यह परुष्णी नदी के तट पर हुआ था। तो तीसरा गलत। आइए चौथा देखते हैं। नौवें मंडल में पुरुष सूक्त का वर्णन है, गलत है। अब पुरुष सूक्त का जो इसका वर्णन मिलता है हमें नौवें मंडल में नहीं बल्कि दसवें मंडल में हमें प्राप्त होता है, तो चौथा नंबर भी गलत है। तो केवल एक और दो सत्य है, जैसा कि हमने ऊपर डिस्कस किया। ऋग्वेद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कितने कथन सही नहीं हैं, ठीक है, कौन कौन से सही नहीं है इसे बताना है। चार ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, आप बताइए कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है। इसका आंसर दिया गया है दो, यानी कि केवल दो स्टेटमेंट सत्य है। देखिए यजुर्वेद के दो भाग हैं, शुक्ल और कृष्ण यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद पद्य में है और यहाँ पे दिया गया है शुक्ल यजुर्वेद गद्य में है, यह गलत है, ठीक है। जबकि कृष्ण यजुर्वेद गद्य में है। इस प्रकार यजुर्वेद एकमात्र वेद है जो गद्य और पद्य दोनों में हमें देखने को मिलता है। और यहाँ से भी एक सवाल पूछ लिया जाता है कि किस वेद का वर्णन गद्य और पद्य दोनों में किया गया है, ठीक है। शुक्ल यजुर्वेद का एक अन्य नाम वाजसनेयी संहिता है। शुक्ल यजुर्वेद के भी दो भाग हैं, काण्व और माध्यन्दिन, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा छब्बीस का बी। सामवेद के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। सामवेद के पुरोहित का नाम उद्गाता है, सही है। सामवेद का कोई मंडल नहीं है। सामवेद में संगीत की चर्चा है, ठीक है। जैमिनीय नामक ऋषि ने सामवेद को संकलित किया, यह भी सही है। तो कौन कौन से कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे सारे कथन सही हैं, इसका आंसर हो जाएगा डी। इनमें से कौन सा अथर्ववेद का विषय वस्तु है? बताइए अथर्ववेद का विषय वस्तु कौन है? तो जादू टोना अथर्ववेद की इसमें चर्चा की गई है, ठीक है। वशीकरण की भी अथर्ववेद, अथर्ववेद में चर्चा मिलती है। संगीत नहीं, संगीत सामवेद, ठीक है। प्रेत आत्मा की भी चर्चा मिलेगी और कृषि को कीटों और मौसम से बचाने का मंत्र, इसकी भी चर्चा की गई है। तो एक दो चार पाँच सही है, ऑप्शन नंबर तीन गलत है, इसका आंसर हो जाएगा सी। ऋग्वैदिक काल के नदियों के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें, कितने कथन सही हैं? ऋग्वेद के दसवें मंडल में 25 नदी का वर्णन किया गया है, गलत। ऋग्वेद के दसवें मंडल में 21 नदियों का उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद में सप्त सैंधव प्रदेश का उल्लेख किया गया है, बिल्कुल सही है। सरस्वती नदी को नदीतमा के नाम से जाना गया है, यह भी सही है। और अफगानिस्तान की तीन नदियों का उल्लेख किया गया है, यह गलत है। तो कितने स्टेटमेंट सही है? केवल दो सही है, दो और तीन, इसका आंसर हो जाएगा सी।
देखिए अफगानिस्तान को चार नदियों कुभा, क्रुमु, सुवास्तु और गोमती का उल्लेख अफगानिस्तान की चार नदियों का इसमें उल्लेख मिलता है और यहाँ पर तीन नदियां दिया गया था तो गलत है, आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा कथन गलत है? तो इसका आंसर हो जाएगा, जो गलत है कथन, यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी की ऋग्वेद में एकल परिवार की प्रथा थी, यह गलत है। ऋग्वेद में आप देखेंगे कि हमारा ऐसा भी जो प्राचीन संस्कृति रहा है उसमें एकल परिवार नहीं बल्कि संयुक्त परिवार की चर्चा मिलती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ऋग्वैदिक काल में अनुलोम विवाह का क्या तात्पर्य है बताइए। अनुलोम विवाह का मतलब क्या होता है? अनुलोम का मतलब होता है उच्च वर्ण का पुरुष हो, यानी कि जो अभी के ट्रेंड में अगर देखा जाए तो जो हायर क्लास के जो लोग हैं उन वे उसका मेल और फिर लोअर क्लास की फीमेल, इन दोनों के बीच अगर विवाह होता है, ठीक है, तो वह फॉरवर्ड कास्ट के लोग और बैकवर्ड कास्ट अभी के संदर्भ में तो फॉरवर्ड कास्ट का लड़का और बैकवर्ड कास्ट की लड़की, इन दोनों के बीच अगर विवाह होगा तो उसे कहा जाएगा अनुलोम विवाह। ठीक है, तो इकतीस का आंसर हो जाएगा ए। वर्ण व्यवस्था का सर्वप्रथम विवरण कहाँ पर मिलता है? तो वर्ण व्यवस्था हमारे ऋग्वेद के दसवें मंडल जो कि सबसे नवीनतम है वहां पर इसकी चर्चा मिलती है। बत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। किसका मिलान गलत है? ठीक है, वर्षा का देवता इंद्र, बिल्कुल सही है, वर्षा का देवता। तूफान का देवता अग्नि को नहीं माना जाता बल्कि तूफान का देवता मारुत को माना जाता था। तो किसका मिलान गलत है? तो ऑब्वियसली एक ऑप्शन हो गया, इसका आंसर हो जाएगा बी। वनस्पति का देवता सोम को और जल का देवता वरुण को माना जाता है। ठीक है, तैंतीस का आंसर हो जाएगा डी। आर्यों के मूल निवास को लेकर मिलान करना है, यानी कि किस स्कॉलर के द्वारा आर्यों का निवास स्थान क्या बताया गया है, इसको लेकर मिलान करना है। तो मैक्स मुलर ने उत्तरी ध्रुव आर्यों का निवास बताया है, एक आंसर हो जाएगा तीन। बाल गंगाधर तिलक मध्य एशिया, ये तो आपको लूसेंट में भी फैक्ट्स मिल जाएगा, ठीक है। और बाल गंगाधर तिलक ने मध्य एशिया बताया, दयानंद सरस्वती ने तिब्बत बताया है। सी का एक, डी का हो जाएगा दो, तीन चार एक दो, इसका करेक्ट आंसर चौंतीस का हो जाएगा सी। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस विद्वान के अनुसार आर्यों का निवास स्थान कहाँ था? ठीक है, तो चौंतीस का करेक्ट आंसर सी। आर्यों की प्रशासनिक इकाई का सही क्रम क्या है? प्रशासनिक इकाई का सही क्रम कुल, ग्राम, विश, जन और राष्ट्र, ये पांच क्रम रहा है, लेकिन चार विकल्प में दिया गया है, तो सही विकल्प इसका आंसर हो जाएगा डी। आर्यों की प्रशासनिक इकाई कुल, ग्राम, विश, जन और राष्ट्र। और इसका अध्यक्ष अगर देखा जाए तो कुल का अध्यक्ष कुलप, ग्राम का ग्रामणी, विश का विशपति, जन का जनपति और राष्ट्र का राजा। ठीक है, यह उस समय की प्रशासनिक इकाई थी।
वैदिक सभ्यता के संदर्भ में निम्न में से कितने युग में सुमेलित हैं? यहाँ पर प्रश्न है कितने युग में सुमेलित हैं। सत्यमेव जयते कठोपनिषद से लिया गया है, गलत है। सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। अगला सत्यम शिवम और सुंदरम कठोपनिषद से लिया गया है, तो सत्यम शिवम और सुंदरम यह सही है। यम नचिकेता संवाद यह गलत है, मुंडकोपनिषद से। यम नचिकेता संवाद जो है वह कठोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। और अस्तोमा सदगम्या, अस्तोमा सदगम्या जो है वह बृहदारण्यक उपनिषद से लिया गया है, ठीक है। तो कौन सा गलत ऑप्शन नंबर, आ, कौन सा सही है? तो केवल ऑप्शन नंबर दो सही है, सत्यम शिवम और सुंदरम हमें कठोपनिषद से लिया गया है, छत्तीस का बी। निम्न कथनों में सही कथन का चयन करना है, ठीक है। सबसे पहले सबसे विशाल ब्राह्मण ग्रंथ शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ है, सही है। अथर्ववेद के ऊपर अरण्यक उपनिषद, अरण्यक साहित्य की रचना की गई है, यह गलत है। उपनिषद को वेदांत दर्शन कहा जाता है, यह भी सही है। और उपनिषद की रच, उपनिषद की वर्तमान समय में संख्या जो है वह 108 है, ठीक है। तो देखिए अब ऑप्शन नंबर दो गलत है। सब समस्त ब्राह्मण ग्रंथ के मध्य शतपथ, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ जो है सर्वाधिक बृहद और विशाल माना जाता है। वैदिक साहित्य के अनुसार अरण्यक ब्राह्मण ग्रंथ एवं उपनिषदों को जोड़ने वाली मानी जाती है, यानी कि अरण्यक जो ग्रंथ है वह ब्राह्मण ग्रंथ और उपनिषद इन दोनों के बीच की कड़ी है, ठीक है। तो सैंतीस का आंसर हो जाएगा बी, एक तीन और चार सही है, दो नंबर गलत है। उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि कौन सा कथन गलत है? तो उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति के बारे में अगर देखा जाए तो उन्हें शिक्षा प्राप्त का अधिकार था, या स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। उत्तर वैदिक काल, यहाँ वैदिक नहीं पूछा गया है, उत्तर वैदिक काल है। तो उत्तर वैदिक काल में आप देखेंगे कि महिलाओं की स्थिति में, स्त्रियों की स्थिति में धीरे धीरे गिरावट आती है, ठीक है। उनको पैतृक संपत्ति से वंचित कर दिया जाता है, सभा में प्रवेश को उनको वंचित कर दिया जाता है, शिक्षा के अधिकार से उनको पूरी तरीके से वंचित कर दिया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा सी। ऋग्वेद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, कितने कथन सही हैं ऋग्वेद के संदर्भ में, ठीक है। इस काल की सबसे प्राचीन संगठन जो है वह विशद थी। तो आप देखेंगे कि ऋग्वेद में इन सब का, चाहे वह सभा हो, समिति हो, विशद हो, गण हो, इन सब की चर्चा ऋग्वेद में मिलती है। तो पहला जो है वह सही है, ठीक है। इस काल में सभा और समिति राजा को सलाह देती थी। विशद की आठ बार चर्चा हुई है और समिति की नौ बार चर्चा हुई है, ठीक है। देखिए यहाँ पर राजा को सलाह देने के लिए संस्था नहीं थी, बल्कि यह एक सभा और समिति जो था, यहीं से आपको लोकतंत्र का रूट जो है वह यहीं से आपको दिखाई देता है और सारे जो निर्णय वगैरह जो है वह सभा और समिति के द्वारा ही लिया जाता था। तो एक सलाहकारी संस्था नहीं थी, बल्कि एग्जीक्यूटिव बॉडी थी। बल्कि और तीन और चार इसका स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो कितने कथन सही हैं? तो इनमें से तीन सही हैं, ऑप्शन नंबर दो गलत है, उनतालीस का आंसर सी।
ऋग्वैदिक काल के लोग कितने प्रकार के बर्तन से परिचित थे? तो ऋग्वैदिक काल के लोग चाहे वह काले और लाल रंग का मृदभांड हो, काले रंग का मृदभांड हो, चित्रित धूसर मृदभांड हो और लाल रंग का मृदभांड हो, इन सभी से परिचित थे। तो इसका आंसर चालीस का हो जाएगा डी। उत्तर वैदिक काल में राजा वाजपेय यज्ञ क्यों करवाता था? ठीक है, राजा वाजपेय राजा जो थे उत्तर वैदिक काल में, वे वाजपेय यज्ञ क्यों करवाते थे? जिसका एकमात्र उद्देश्य होता था शक्ति प्रदर्शन करना। उस समय आपने देखा होगा महाभारत या फिर रामायण भी आप देखे होंगे तो उस समय आपको मिलता होगा, हालांकि उत्तर वैदिक काल से पूर्व की वो घटना है, ठीक है, लेकिन आप देखेंगे कि प्राचीन समय में जो राजा वगैरह होते थे वो कई तरह के यज्ञ का प्रयोग करते थे। वाजपेयी यज्ञ हो गया शक्ति प्रदर्शन करने के लिए, आपने अश्वमेध यज्ञ का भी नाम सुना होगा, राजसूय यज्ञ का भी नाम सुना होगा। तो ये सभी अप, अपनी शौर्य को बढ़ावा देने के लिए राजा के द्वारा किया जाता था। इकतालीस का आंसर बी। मिलान करना है, बताइए, बहुत आसान प्रश्न है। सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन का आंसर हो जाएगा महर्षि कपिल, एका एक। पूर्व मीमांसा दर्शन जैमिनी, उत्तर मीमांसा दर्शन बादरायण और न्याय दर्शन महर्षि गौतम। एक दो तीन चार एकदम मैच है, इसका आंसर हो जाएगा बी। सांख्य दर्शन महर्षि कपिल थे, ये जैन धर्म से संबंधित हैं, ठीक है। पूर्व मीमांसा दर्शन महर्षि जैमिनी, उत्तर मीमांसा बादरायण, न्याय दर्शन गौतम। निम्न में से उत्तर वैदिक काल की विभेदक विशेषता निम्न में से कौन सी है? इनमें से कितने कथन सत्य हैं, आपको सत्य कथन को बताना है, ठीक है। आइए इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। उत्तर वैदिक काल की विभेदक विशेषता आर्यों का पूर्व की ओर विस्तार था, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, और बाकी जो स्टेटमेंट है वह गलत है। प्रारंभिक वैश्विक युग के दौरान आर्य सप्त सिंधु क्षेत्र में बस गए। उत्तर वैदिक काल में आर्य आगे पूर्व की ओर चले गए। शतपथ ब्राह्मण में आर्यों के पूर्व गंगा के मैदानों में विस्तार का उल्लेख मिलता है। आर्यों ने इस काल में यमुना और गंगा नदियों के द्वारा पोषित समृद्ध मैदानों को पूरी तरह से अपने अधीन कर लिया। उत्तर वैदिक साहित्य में कई आदिवासी समूहों और राज्यों का उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो अगर प्रश्न के अकॉर्डिंग देखेंगे कि कितने कथन सही हैं कि उत्तर वैदिक काल की विभेदक विशेषता कौन है, तो केवल एक नंबर सही है, आर्यों का पूर्व की ओर हमें विस्तार देखने को मिलता है। इसका आंसर हो जाएगा ए। निम्न में से कौन सा कथन गलत है? गलत कथन को बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। तीन पगों में तीन लोक को माप माप लेने के कारण ब्रह्मा को उपक्रम कहा गया है। यह स्टेटमेंट जो है वह गलत है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे उपक्रम नहीं बल्कि सूर्यवंशी कहा गया है, सूर्यवंशी। बाकी स्टेटमेंट इसके सत्य हैं, ठीक है। तीन पगों में तीन लोगों को माप लेने के कारण ब्रह्मा को सूर्यवंशी कहा गया है। दस्यु वे लोग थे जो यज्ञ नहीं करते थे और दूसरी भाषाएं बोलते थे, यानी कि पहला सही है। बाद में दास शब्द का अर्थ गुलाम हो गया था, ठीक है। दास वे स्त्री और पुरुष होते थे, यह भी सही है। वे बंदी पुरुष या स्त्री कोई भी हो सकते थे। और अथर्ववेद की रचना गंगा यमुना क्षेत्र में की गई थी, यह भी सही है। इसका चौवालीस का आंसर हो जाएगा डी।
उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो स्त्री के संदर्भ में देखेंगे तो शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को अर्धांगिनी कहा गया है, यह सत्य है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कि मैत्रायणी संहिता में स्त्री स्त्री को समस्त दुखों का कारण बताया गया है, तो समस्त दुखों का कारण मैत्रेया में नहीं बल्कि ऐतरेया में, ठीक है। और ऐतरेया ब्राह्मण में स्त्री को शराब जुआ की तरह बुराई के रूप में परिभाषित किया गया है, या गलत है। शराब और जुआ की तरह बुराई के रूप में स्त्रियों को परिभाषित किया गया है मैत्रायणी संहिता। तो दो और तीन गलत है, केवल एक सही है, इसका आंसर हो जाएगा सी। इसको मैच करना है, ठीक है। एक तरफ है दिया गया सूची वन, सूची दो, प्रमुख पदाधिकारी उत्तर वैदिक काल, इनका कार्य क्या था, इसे आपको मैच करना है। तो भाग दूध कोषाध्यक्ष होते थे, ए का दो हो जाएगा। संग्रहित कर एकत्रित, संग्रहित यानी कि संग्रह करना, कर एकत्रित, इसका आंसर ए हो जाएगा। पालागल जो है राजा को हंसाता था, पागलों की तरह राजा को हंसाता था, ऐसे आप याद कर सकते हैं, सी हो जाएगा, सी का चार, और डी का हो जाएगा गोभी कर्तन यानी कि राजा को शिकार करने में मदद करता था, डी का हो जाएगा तीन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छियालीस का ए। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में बोधिसत्व शब्द का सही वर्णन निम्न में से कौन सा है? तो बोधिसत्व का सही अर्थ है, एक बोधिसत्व कोई भी व्यक्ति है जो बुद्धत्व की ओर अग्रसर होता है, बोधिसत्व बुद्ध बौद्ध धर्म से संबंधित है। सैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। महात्मा बुद्ध के संदर्भ में कौन सही नहीं है, यानी कि बुद्ध के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो बुद्ध को एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता था, सही है। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ बीसी और मृत्यु चार सौ तिरासी बीसी में हुआ था, यह भी सही है। बुद्ध के पिता का नाम वर्धमान था, गलत। वर्धमान महावीर के बचपन का नाम था, बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोदन था, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा, सही है। तो कौन सा गलत है? ऑप्शन नंबर सी गलत हो गया, यानी कि अड़तालीस का आंसर सी। कौन से कथन सही है, यहाँ पे सही कथन को बताना है, ठीक है। गौतम बुद्ध शाक्य गणराज से संबंधित है, सही है। इनके घोड़े का नाम कंथक था, यह भी सही है। और गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम राहुल था, यह भी सही है। लेकिन यहाँ पर है कि गौतम बुद्ध की माता लिच्छवी गणराज की कन्या थी, गलत है। इनकी माता देखिए यहाँ पर लिखा गया माता महामाया रामग्राम की कोलीय कन्या थी और पिता शुद्धोदन कपिल वस्तु के शाक्य वंश के राजा थे। तो तीसरा गलत हो गया, तो एक दो और चार सही है, उनचास का आंसर ए। मिलान करना है यहाँ पर, प्रथम इधर है बौद्ध सम्मेलन और इधर है कहाँ पर किया गया था, ठीक है। बहुत आसान प्रश्न है। राजगीर, वैशाली, पाटलिपुत्र और जम्मू कश्मीर का कुंडलवन, इसका एक क्रम रहा है, ठीक है। तो पहला लिखा गया है, पहला राजगीर, ठीक है, पहला, अच्छा मिलान करना है, इधर एक, इधर ए बी सी डी दिया गया है और इधर एक दो तीन चार दिया गया है, इस हिसाब से आपको यहाँ पर मिलान करना है, ठीक है। तो पहला अगर देखेंगे तो प्रथम बौद्ध संगीति राजगीर हमने बताया, द्वितीय बौद्ध संगीति राजगीर के बाद वैशाली द्वितीय होता है, तो द्वितीय यहाँ पर डी में है, यानी कि डी का हो जाएगा वैशाली, ठीक है। राजगीर वैशाली, पाटलिपुत्र, यानी कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजगीर वैशाली पाटलिपुत्र, यानी कि तीसरा बौद्ध सम्मेलन पाटलिपुत्र में हुआ है, तो बी का हो जाएगा दो। और चौथा बौद्ध सम्मेलन जम्मू कश्मीर के कुंडलवन में, यानी कि सी का तीन। ठीक है, तो एक दो तीन चार ये तो मैच है ऑलरेडी, यानी कि इसका एक दो तीन चार होगा पचास का आंसर। ठीक है, यहाँ पर एक दो तीन चार, ठीक है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा बी। अब कब हुआ था, किसकी अध्यक्षता में हुआ था और किस शासक के समय हुआ था, यह भी देख लीजिए। हमने बता दिया राजगीर वैशाली पाटलिपुत्र जम्मू कश्मीर के कुंडलवन ईस्वी देखें तो चार सौ तिरासी बीसी, तीन सौ तिरासी बीसी, दो सौ पचपन बीसी और पहली शताब्दी। ठीक है, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क, ये चार शासक काल हैं। और किसकी अध्यक्षता में, तो महाकश्यप, सर्वकामिनी, मोगालीपुत्र तिस्स और वसुमित्र, इनकी अध्यक्षता में हुआ था चारों बौद्ध संगीति। आप लोग याद कर लेंगे। बौद्ध धर्म के बौद्ध धर्म में बौद्ध संघ, चैत्य और विहार से क्या तात्पर्य है? ठीक है, संघ का मतलब होता है बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान, गलत। चैत्य संघ का मतलब होता है संघ यानी कि समूह, बौद्ध भिक्षुओं का समूह। चैत्य का मतलब होता है बौद्ध भिक्षुओं का पूजा स्थल, ठीक है, यह सही है। चैत्य का मतलब बौद्ध भिक्षुओं का पूजा स्थल सही है। विहार बौद्ध भिक्षुओं का समूह, यह गलत है। विहार का मतलब होता है निवास स्थान, उसी के कारण विहार जो था वह बाद में बिहार के रूप में परिणत हुआ। तो इनमें से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, सत्य कथन को देखना है तो केवल दो कथन सत्य है, इसका आंसर होना चाहिए था, इसका ऑप्शन ही यहाँ पे गलत है। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। संघ का तात्पर्य बौद्ध भिक्षुओं का समूह है, यहाँ पर ठीक लिखा हुआ एक्सप्लेनेशन। चैत्य बौद्ध भिक्षुओं का पूजा स्थल ठीक है, विहार बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान यह भी ठीक है, लेकिन संघ का तात्पर्य बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान तो लिखा है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन जो है बौद्ध भिक्षुओं का समूह तो सही लिखा है, लेकिन यहाँ पे गलत है और इसके अकॉर्डिंग इसका एक्सप्लेनेशन भी गलत है, इसका आंसर गलत है। आप लोग जो हमने बताया उसके अकॉर्डिंग आंसर नंबर दो सही है, बाकी सारे गलत हैं, एक और तीन। इक्यावन का आंसर इनकरेक्ट। बावन, कौन सा कथन गलत है? गलत कथन को बताना है, ठीक है। तो गलत कथन है तीन और चार यहाँ पे गलत दिया गया है। बौद्ध धर्म के सिद्धांत का दार्शनिक व्याख्या विनय पिटक और बौद्ध धर्म के नियमों का संकलन जो है अभिधम्म पिटक, ये गलत है। कैसे, आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ठीक है, सूत पिटक, तीन पिटक में इसकी चर्चा की गई है, आप लोग जानते हैं। सूत पिटक जो है, सूत पिटक में बौद्ध धर्म के द्वारा महात्मा बुद्ध के द्वारा दिए गए उपदेशों का संग्रह हमें मिलता है सूत पिटक के अंतर्गत। ठीक है, विनय पिटक में हमें बौद्ध भिक्षु और भिक्षुणियों के आचार व्यवहार की जानकारी मिलती है और अभिधम्म पिटक में महात्मा बुद्ध के दर्शन से संबंधित विचार मिलते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग आप लोग मैच कर लेंगे। बौद्ध दर्शन के संदर्भ में निम्न कथन पर विचार करना है, कौन से कथन सही है, सही कथन को बचाना है। विश्व आत्माविहीन है, सही है। तपस्या और विषय भक्ति के बीच मध्य मार्ग को अपनाया जाना चाहिए, अभी महात्मा बुद्ध कहते हैं। पहला है कि बौद्ध दर्शन के अनुसार विश्व जो है वह नित्य और अस्थायी है, यह गलत है। विश्व जो है वह अनित्य है और लगातार बदल रहा है। ठीक है, तो पहला जो है कौन सा सही है, तो दो और तीन सही है, यानी कि तिरपन का आंसर सी।
चौवन, बुद्ध के जीवन काल और उनकी मृत्यु के बाद भी बौद्ध धर्म के तेजी से फैलने के क्या कारण थे? यानी कि उनका जीवन काल और उनके मृत्यु डेथ के बाद भी बौद्ध धर्म का विस्तार क्यों होता गया? तो लोग समकालीन धार्मिक प्रथाओं से असंतुष्ट थे, सही है। तेजी से हो रहे सामाजिक बदलाव ने लोगों को उलझन में बांध रखा था, यह भी सत्य है। और बौद्ध शिक्षाओं में जन्म के आधार पर श्रेष्ठता की बजाय अच्छे आचरण और मूल्यों को महत्व दिया गया था, यह भी सत्य है। तीनों कथन सत्य हैं। चौवन का आंसर हो जाएगा डी। बौद्ध धर्म की तीसरी संगीति अशोक के समय पाटलिपुत्र में हुई थी। इस अवसर पर त्रिपिटक के किस भाग की रचना की गई थी? तो तीसरी बौद्ध संगीति में अभिधम्म पिटक की रचना की गई थी। पचपन का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। निम्न में से कौन सा कथन जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बीच समानता को नहीं दर्शाता है? ठीक है, तो पहला है कि दोनों धर्म में सदाचार और अहिंसा की चर्चा सही है। दोनों ही धर्म कर्म और पुनर्जन्म में विश्वास रखा गया सही है। धर्म का अंतिम लक्ष्य मोक्ष की प्राप्ति यह भी सत्य है। दोनों ही धर्म आत्मा के अस्तित्व में विश्वास करते थे, यह गलत है। ठीक है, तो कौन सा कथन गलत है, कौन सी समानता को नहीं दर्शाता, इसका आंसर हो जाएगा डी। अगला सत्तावन नंबर प्रश्न, बौद्ध धर्म को किस किस राजाओं का संरक्षण प्राप्त था? बताइए किस राजाओं का संरक्षण बौद्ध धर्म को प्राप्त था? तो अशोक का था, हर्षवर्धन का था और कनिष्क, इन तीनों शासकों को बौद्ध धर्म का संरक्षण प्रदान किया गया था। लेकिन खारवेल जो थे और चंद्रगुप्त मौर्य, इन दोनों ने बौद्ध धर्म को संरक्षण प्रदान नहीं किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। देखिए यहाँ पर दिया गया है, इसको आप लोग देख लेंगे। कनिष्क महायान बौद्ध धर्म का संरक्षक था और अशोक, हर्षवर्धन, कनिष्क, इन तीनों ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया था। निम्न कथनों पर विचार करें और चैत्य और विहार के बीच क्या अंतर है, यह घटना चक्र का सवाल है। चैत्य का मतलब, विहार का मतलब निवास स्थान और जिसी के उस, उसी का नाम पर विहार सब विहार के रूप में कन्वर्ट हुआ, चैत्य पूजा स्थल। ठीक है, तो अट्ठावन का आंसर हो जाएगा बी। आरंभिक मध्ययुगीन समय में बौद्ध धर्म का पतन किन कारणों से हुआ? तो बौद्ध धर्म का पतन का सबसे बड़ा कारण था कि बुद्ध को विष्णु का अवतार घोषित कर दिया गया और वैष्णव धर्म का यह हिस्सा बन गया। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट कारण यही था। इसका आंसर हो जाएगा ए। स्यादवाद, स्यादवाद का अन्य नाम क्या है? तो स्यादवाद की, स्यादवाद देखिए यहाँ पर इनमें से कोई नहीं होगा आंसर। ठीक है, अनेकांतवाद, सप्तभंगी और सापेक्ष सापेक्षवाद ये गलत है। स्यादवाद विचारों की बहुलता के अस्तित्व को स्वीकार करता है। इस सिद्धांत के अनुसार सत्य के कई पहलू हैं। ठीक है, व्यक्ति अपनी सीमित बुद्धि और सीमित ज्ञान के कारण सत्य के स्वरूप को देखने के बजाय सत्य के कुछ ही पहलुओं को देख पाता है। सत्य स्यादवाद का सिद्धांत का अन्य नाम क्या है? यहाँ आंसर तो इनमें से कोई नहीं है, लेकिन इस, इसका एक्सप्लेनेशन जो होना चाहिए था वह नहीं दिया गया है। स्यादवाद का अन्य नाम क्या है? अगर आंसर इनमें से कोई नहीं है तो इनको यहाँ पर लिखना चाहिए था कि आखिर स्यादवाद को अन्य किस रूपों में जाना जाता है। ठीक है, ओवरऑल अगर देखें तो ये तीनों जो है वह स्यादवाद से संबंधित नहीं है, आप लोग इतना जानिए।
जैन धर्म त्रिरत्न के अनुसार अंतर्गत क्या नहीं आते हैं? तो सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक आचरण तो आता है, लेकिन सम्यक विचार त्रिरत्न के अंतर्गत नहीं आते। इकसठ का आंसर हो जाएगा बी। महावीर के जैन धर्म के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें, कितने कथन सही हैं? जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे, सही है। इनका जन्म वैशाली के समीप कुंडग्राम में हुआ था, यह भी सही है। बचपन का नाम सिद्धार्थ गलत है। महावीर के बचपन का नाम सिद्धार्थ नहीं बल्कि वर्धमान था। इनके पिता का नाम वर्धमान, यह भी गलत है। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था। ठीक है, तो कितने कथन सही हैं? एक और दो सही है, यानी कि केवल दो स्टेटमेंट इनमें से सही है। बासठ का आंसर हो जाएगा बी। पार्श्वनाथ के द्वारा प्रतिपादित चार सिद्धांत कौन-कौन से हैं? पार्श्वनाथ के द्वारा चार सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया गया वे चारों सिद्धांत कौन-कौन से हैं? तो ब्रह्मचर्य आप सभी जानते हैं कि महावीर के द्वारा जोड़ा गया है। ठीक है, ब्रह्मचर्य के जो अलावा है वे जो थे वे पार्श्वनाथ का दिया गया है। ठीक है, तो आइए देखते हैं इसमें तिरसठ का बी लिखा गया है, बी यानी कि एक दो तीन चार। बताया ना कि ब्रह्मचर्य जो है वह महावीर के द्वारा जोड़ा गया था, बाकी सभी पार्श्वनाथ का है। ठीक है, कौन सा कथन गलत है? गलत कथन को बताना है। ठीक है, श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक स्थूलभद्र, दिगंबर में स्त्रियों का निर्वाण संभव नहीं था। ठीक है, श्वेतांबर जो थे वे कट्टरपंथी थे, या गलत है। दिगंबर संप्रदाय मोक्ष प्राप्ति के लिए वस्त्र त्याग करते थे, या सही है। तो कौन सा कथन गलत है? तो चौंसठ का आंसर हो जाएगा सी, जो कि पूरी तरीके से गलत है। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दिया गया है, आप लोग इसे देख लें। हर एक प्रश्न का एक्सप्लेनेशन पढ़ना संभव नहीं होता है, थोड़ा लंबा वीडियो हो जाएगा, फिर आपको बोरिंग फील होगी। ठीक है, तो एक्सप्लेनेशन पूरा नहीं मैं पढ़ पा रहा हूँ, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उसे पढ़ दे रहा हूँ। जैन धर्म के संबंध में विचार करना है कौन सा कथन सही है। जैन धर्म तीर्थंकरों की अवधारणा को प्रबुद्ध शिक्षक के रूप में मानता है जो मुक्ति के मार्ग प्रदर्शित करने में सहायक है, सही है। बौद्ध धर्म पुनर् जैन धर्म पुनर्जन्म के चक्र से आत्मा की मुक्ति है, सही है, और इसका अंतिम लक्ष्य मोक्ष की प्राप्ति है। जैन धर्म सभी जीवित प्राणियों के प्रति अहिंसा की अवधारणा पर जोर देता है। एक, दो और तीन तीनों सही है। पैंसठ का आंसर हो जाएगा डी। इसको अब मैच करना है, या और आसान प्रश्न है, इसको आपको मैच करना है। ठीक है, प्रथम तीर्थंकर कौन थे जैन धर्म में? प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव। ए का हो जाएगा चार। ठीक है, ए बी सी डी। द्वितीय तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, बी का हो जाएगा, सॉरी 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 सॉरी, पहले तीर्थंकर ऋषभदेव, ए का चार, बी का हो जाएगा द्वितीय तीर्थंकर अजितनाथ, बी का तीन, बाईसवें तीर्थंकर अरिष्ट नेमी, सी का एक, और तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, डी का तीन, डी का दो, और यही चौबीसवें तीर्थंकर अगर रहता तो आप क्या बताते हैं? महावीर। ठीक है, तो इसका इस प्रकार से मैच होगा, आप लोग मिलान कर लें।
सड़सठवां सवाल है, बौद्ध धर्म और जैन धर्म की विचारधारा के बीच अंतर के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? यानी कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बीच अंतर को दर्शाते हुए कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोनों उपनिषद से प्रेरित है, सही है। दोनों मोक्ष, जन्म और मृत्यु की शाश्वत श्रृंखला से मुक्त करना चाहते थे, यह भी सही है। जैन धर्म आत्मा में विश्वास नहीं करता था जबकि बौद्ध धर्म करता था, यह गलत है। बौद्ध धर्म बीच का रास्ता अपनाता है जबकि जैन धर्म पूर्ण तपस्या का जीवन जीने का समर्थन करता है, यह सही है। इसका आंसर नंबर सी हो जाएगा ये, ठीक है। बौद्ध धर्म आत्मा के अस्तित्व को नहीं पहचानता है, यहाँ पे उल्टा स्टेटमेंट दिया गया। जैन धर्म आत्मा के अस्तित्व में विश्वास करता है, सड़सठ का आंसर सी। और आज का लास्ट सवाल हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, जैन धर्म के पतन के संदर्भ में निम्न कथन पर विचार करें। तो जैन धर्म का पतन साहित्य संरक्षण के अभाव के कारण हो गया था। जैन भिक्षुओं के मिशनरी उत्साह और ईमानदारी में गिरावट के कारण हुआ था। कठिन और जटिल दर्शन तथा जैन धर्म की गंभीरता के कारण जैन धर्म का पतन हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर डी, इनमें से सभी स्टेटमेंट सही हैं, तो अड़सठ का हो गया डी। तो इस प्रकार से आज का ancienthistory का डे वन हमने फिनिश किया है। कल ancienthistory का डे टू डिस्कस किया जाएगा। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।